RTE RTE का मतलब है राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार, जो RTE Act के तहत पूरे देश में लागू है। RTE के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के आयु के बच्चों को किसी भी सरकारी या प्राइवेट स्कूल में कक्षा एक से आठवीं तक मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्राप्त है। RTE के तहत किसी भी सरकारी या प्राइवेट स्कूल में कक्षा पहली के कुल विद्यार्थी संख्या के 25 प्रतिशत सीटें वंचित व दुर्बल घटकों के विद्यार्थियों के लिए आरक्षित है। इन्हीं आरक्षित 25 प्रतिशत सीटों के एडमिशन के लिए सभी वंचित व दुर्बल घटकों के बच्चों को ऑनलाइन आवेदन करना अनिवार्य है। आइए अब जानते हैं कि कैसे करना होगा RTE के तहत 25 प्रतिशत सीटों के लिए आवेदन। आप अपने आसपास के किसी भी इंटरनेट कैफ़े से संबंधित राज्य की RTE की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपके पास मोबाइल होना आवश्यक है, जिस पर आपको आवेदन करते समय एक ओटीपी आएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आवश्यक Documents. पहला, जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट। दो, रहवासी प्रमाण पत्र, डोमिसाइल सर्टिफिकेट। तीन, आय प्रमाण पत्र, इनकम सर्टिफिकेट। यह केवल दुर्बल घटकों के लिए अनिवार्य है। चार, जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट। यह केवल वंचित घटकों के लिए अनिवार्य है। पाँच, बच्चे के दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स। ऑनलाइन आवेदन करते वक्त आप अपने घर से एक किलोमीटर, तीन किलोमीटर या उससे ज़्यादा की दूरी के स्कूल चुन सकते हैं। आपके घर से जो स्कूल नज़दीक होगा उसी में एडमिशन के लिए आपको प्राथमिकता दी जाएगी। RTE के तहत एडमिशन के तीन से चार राउंड हो सकते हैं। आपका एडमिशन होने पर या ना होने पर आपको एसएमएस द्वारा सूचित किया जाएगा। एसएमएस में जिस स्कूल में आपका एडमिशन हुआ है उस स्कूल का नाम लिखा होगा।
एसएमएस आने पर आपको फिर से RTE की वेबसाइट पर लॉगिन करके अपना अलॉटमेंट लेटर प्रिंट कराना होगा। स्कूल में जाते समय आपको अपना अलॉटमेंट लेटर, application फॉर्म और साथ में आवश्यक Documents लेकर संबंधित स्कूल में जाना होगा और अपना एडमिशन कंफर्म करना होगा। एक बार एडमिशन कंफर्म कराने के बाद आपको RTE के तहत कक्षा एक से आठवीं तक शिक्षा मुफ्त मिलेगी और आपको किसी प्रकार की फीस या शुल्क स्कूल में नहीं जमा करना पड़ेगा। अगर फिर भी स्कूल में आपको किसी प्रकार की फीस भरने के लिए कहा जाए तो आप अपने तालुका या जिला शिक्षा अधिकारी को इस बारे में शिकायत कर सकते हैं। जानकार बने, सक्षम बने। अब शिक्षा है हर बच्चे का अधिकार।